प्रेस्ट सब्सक्राइब बटन एंड प्रेस बैल आइकन फॉर लेटेस्ट वीडियोज नमस्कार दोस्तों अमेजिंग पॉइंट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज है मेरे हाथ में एक ब्लूटूथ इयर फोन दोस्तों इसके बारे में आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा मेरा ओवरॉल एक्सप्रियंस इसके बारे में कैसा रहा है किस तरह का ब्लूटूथ है आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए इमांधारी से पूरा-पूरा ओपिनियन दिया जाएगा दोस्तों सबसे पहले में बात करता हूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी गी दोस्तों बिल्ड क्वालिटी इसकी मुझे काफी अच्छी लगी और इसका जो वेट है सिर्फ 21 ग्राम है जी हैं दोस्तों और यह काफी फ्लेक्सिबल है आप इसको ऐसे भी मोड़ सकते हो कोई प्र यह कान में एक दूसरा आते हैं अब मैं बात करूं सबसे जो में चीज़ होती है साउन्ड क्वाल्टी और बैट्री बैकप clean sounds quality की किया मैं बात करों दोस्तों sound quality है स्की sound quality है मैं छी हां दोस्तों बहुत ही शानदार इसकी sound quality अगर मैं आप से battery backup की बात करों तो इसका battery backup बह देख सकते हो और यह सही बात है बिलकुल आप आराम से देख सकते हो और दोस्तों जो इसका stand-by time है वो है लगभग 200 hours जी हां दोस्तों 200 गंटे यहां पर कुछ बटन दे रखे हैं यह है आपका करने का बटन इसको और इसके साथ ही आप इससे कॉल भी उठा सकते हो कॉल भी काट सकते हो यहां वॉल्यूम बटन है इसके ऊपर इससे आप अगला सौंग चेंज भी कर सकते हो और बैक वाला सौंग भी चला सकते हो तो इस तरह से यह ब्लूटूथ है अब मैं बात करूं इसकी प्राइस की तो आपको अमेजन से लगभग यह 1299 रुपे का मिल जाएगा ओफ-लाइन कभी-कभी आपको सस्ता भी मिल सकता है आप देख लिए अगर आपको ऑफ-लाइन सस्ता मिलता हो तो आफ-लाइन ले लिजे मैंने वैसे ऑफ इस म्यूजिक प्लेबेक डियूल पेरिंग डियूल माइक नोइस कैंसिलेशन आइप एक्स फोर रेटेड वोइस असिस्टेंस मल्टी फंक्शन पटन ब्लूटूथ 5.0 लाइट वेट मेरे पास सैमसंग का सैमसंग लेवल यू था जो अब तक मैंने चलाया था वह अच्छ सांड क्वाल्टी और अच्छी आती है और दोस्तों इसमें ये फ्लेक्सिबल है तो ये चटकने का खत्रा नहीं जो मेरे पास सैमसंग लेवल यू था वो मेरा यहां से ही चटका था उसकी प्लास्टिक की चटकी थी खराब नहीं हुआ था वो भी सिर्फ प्लास्टिक बेक तो दोस्तों मेरा उपुनियन यह है कि आप इसको बड़े ही आराम से खरी सकते हो तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए बने गई हमारे साथ थैंक्स फॉर वाचिंग है बनाइस टेड़